बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद और आप देख रहे हैं Asad Electrical. आज मैं बात करूंगा ATB के ऊपर, यानी कि AC transformer box, जो कि caterpillar के जनरेटर्स में EMCP 2 या 2 प्लस के साथ यूज़ किया जाता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह किसी भी कंट्रोलर को वोल्टेज और करंट की मॉनिटरिंग के लिए सेंसिंग वोल्टेज चाहिए होते हैं और सेंसिंग एम्पेयर्स चाहिए होते हैं, तो वो PTs और CTs के ज़रिए से दिए जाते हैं। कुछ पैनल डायरेक्टली रीड करते हैं, कुछ को PTs या CTs के ज़रिए से उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक दिया जाता है। तो जो हमारा caterpillar का EMCP 2 या 2 प्लस होता है उसकी भी एक रिक्वायरमेंट होती है, उसके साथ एक ATB आता है यानी AC transformer box, तो उसमें वो CT PTs ही लगी हुई होती हैं। तो मेन सप्लाई जो होती है Generator की वो पहले ATB में आती है, फिर उन ट्रांसफार्मर्स से होते हुए हमारे EMCP तक आती है, फिर वो रीड करता है। और इसकी कुछ प्रोग्रामिंग भी होती है। तो आज की वीडियो में मैं इसके कनेक्शन और इसकी प्रोग्रामिंग के ऊपर बात करूँगा। सबसे पहले अगर हम इसके कनेक्शन पे बात करें तो कनेक्शन काफ़ी सिंपल है इसके, यानी कि Generator के थ्री फेज़ जो आ रहे हैं हमारे पास, फ़ेज़ वन, फ़ेज़ टू और फ़ेज़ थ्री, वो बिल तरतीब हमारे तीनों फ्यूज़ के साथ कनेक्ट हो जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये जो तीन फ्यूज़ हैं इसमें तीनों फेजेज़ के वोल्टेज आ रहे हैं, रेड, येलो, ब्लू, यानी टी वन, टी टू और टी थ्री। उसके बाद जो दूसरा एंड है इसका वो इसके इंटरनल कनेक्शन है, वहाँ पर हमें कुछ नहीं करना होता। इसी तरह जो सीटीज़ से वायर आएंगे, जैसा कि आप जानते हैं कि तीन फेजेज़ में अगर तीन सीटीज़ लगी हुई हैं तो उनके तीन अलग अलग वायर होंगे और फिर चौथा वायर उन तीनों का एक कॉमन वायर होगा। तो यहाँ पर जो नंबरिंग है 51, 52 और 53 तीनों सीटीज़ की रेड, येलो, ब्लू फेजेज़ की करंट की सेंसिंग है। और फिर इन सीटीज़ का जो दूसरा पॉइंट है जो कॉमन हुआ हुआ है वो 50 में आके कनेक्ट हो जाता है। तो सिंपल ये सीटीज़ के कनेक्शन है। इसके अलावा इसमें कुछ और ऑप्शनल चीज़ें हैं जो कि नॉर्मली यूज़ में नहीं होती। अच्छा, दूसरा एंड इसका जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंटरनली कनेक्ट होता है, हमें वहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती। इसकी जो आउटपुट है, यानी ये इनपुट हो गई सीटीज़ और पीटीज़ की, और जो आउटपुट है वहाँ पर एक एट पिन का कनेक्टर लगा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो ये एट पिन का जो कनेक्टर है इसमें क्या है, इसमें तीनों फेजेज़ की आउटपुट निकल रही है, तीनों फेजेज़ के करंट की आउटपुट निकल रही है, और दो टर्मिनल जो हैं इसके वो ग्राउंड के हैं, एसी ग्राउंड के। तो बस ये टोटल एट पिन का कनेक्टर होता है जो कि कनेक्टर के ज़रिए से फिर हमारे EMCP 2 के साथ कनेक्ट हो जाता है और वहाँ पर वो इसकी वोल्टेज की और करंट की मॉनिटरिंग करता है, यानी कि उसको रीड करता है। कनेक्शन के बाद जो इसकी सबसे मेन चीज़ है वो है इसकी प्रोग्रामिंग। अगर इसकी प्रोग्रामिंग हमने इसके तरीके से नहीं की तो EMCP 2 कभी भी हमारा प्रॉपरली वोल्टेज और एम्पेयर्स को रीड नहीं करेगा, उसकी वजह से फिर किलोवाट, पावर फैक्टर सारी चीज़ें डिस्टर्ब हो जाएंगी।
तो इसकी जो प्रोग्रामिंग का तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारा ATB है, ATB के साथ ही एक स्टिकर लगा होता है। इस स्टिकर में आप देख सकते हैं कि वी ए, वी बी और वी सी यानी तीनों फेजेस के जो वोल्टेज हैं वो, और इसी तरह आई ए, आई बी, आई सी तीनों फेजेस का जो करंट है वो, इनके आगे एक नंबरिंग लिखी हुई है। तो बस हमें इसी तरतीब से ये नंबरिंग EMCP 2 की प्रोग्रामिंग में पुट करनी होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि EMCP 2 या 2 प्लस की जो प्रोग्रामिंग है वो OP3 में जाके हम पासवर्ड डालते हैं 13231, उसके बाद फिर हम उसमें इंटर हो जाते हैं, OP5 में चले जाते हैं, OP6 में। तो हमें OP8 में जाना होता है। OP8 में जाने के बाद जब हम OP8 में इंटर करेंगे तो वहाँ पर हमारे पास टोटल छः पैरामीटर्स आएंगे, AC01 से लेकर AC06 तक। तो AC zero one, zero two और ज़ीरो थ्री जो है वो तीनों फेजेस के वोल्टेज के लिए, और AC zero four, zero five और ज़ीरो सिक्स जो है वो तीनों फेजेस के एम्पेयर्स के लिए। तो बस जो नंबरिंग ATB के स्टिकर पे लिखी हुई है बिल्कुल तरतीब से हमें यहाँ पर वो इंटर कर देनी है। यानी कि AC zero one पहले फेज़ के वोल्टेज की जो भी नंबरिंग है, फिर AC zero two दूसरे फेज़ की और AC zero three तीसरे फेज़ के वोल्टेज की जो भी नंबरिंग वहाँ पर मेंशन है वो हमें यहाँ पर डालनी है। फिर इसी तरह AC zero four, zero five और ज़ीरो सिक्स जो वहाँ पर मेंशन है नंबर्स वो हमें यहाँ पर डाल देने। तो ATB के मुताबिक हमारे EMCP की प्रोग्रामिंग हो जाएगी, तो ये बिल्कुल उसकी जो रीडिंग है वो एग्जैक्टली रीड कर सकेगा। अच्छा, यहाँ पर जो बात समझने की है वो ये है कि EMCP 2 के साथ जो ATB आएगा वो ATB कहलाता है और EMCP 2 plus के साथ जो ATB आता है वो ATB plus कहलाता है। तो अगर इन दोनों में भी डिफरेंस होगा तब भी हमारे वोल्टेज और एम्पेयर की मॉनिटरिंग में डिफरेंस आ जाएगा। तो इसलिए हमें ATB को लेते वक्त ये देखना होगा कि EMCP 2 के हिसाब से वो या 2 प्लस के हिसाब से। उसके बाद फिर हमें कनेक्शन और फिर ये प्रोग्रामिंग करनी है। तो ये जो प्रोग्रामिंग है इसकी जो नंबरिंग होती है वो ज़ीरो से लेकर 255 मैक्सिमम, यानी कि ज़ीरो से 255 तक इसके दरमियान के नंबर्स होंगे, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। मसलन आप देख रहे हैं कि यहाँ लिखा हुआ है वी ए दस, इसी तरह वी ए पंद्रह, तो बस हमें वो नंबर फॉलो करते हुए इसकी OP8 की प्रोग्रामिंग में इंटर करने हैं। अब रही बात कि इसके इंटरनल कनेक्शन किस तरह से हुए होते हैं, तो काफ़ी साल पहले 2012 या 13 में जब मैंने अपनी caterpillar की डायरी लिखी थी तो उसमें मैंने इसकी एक ड्राइंग बनाई थी, आप देख सकते हैं थोड़ी रफली बनी हुई है। तो ये इसके इंटरनली कनेक्शन है। इसमें बेसिकली छः ट्रांसफार्मर हैं और तीन उसमें वोल्टेज के लिए यूज़ हो रहे हैं, तीन जो है वो करंट के लिए यूज़ हो रहे हैं। एक तरफ इनपुट है सारी, दूसरी तरफ आउटपुट पर वही एट पिन की जो एट पिन का जो कनेक्टर है वो लगा हुआ है और ये सारे इस तरह से कनेक्ट हुए हुए होते हैं। तो बस AC transformer box यानी ATB में इसके अलावा और कुछ नहीं होता। तो ATB का जो मकसद है वो मैंने शुरू में आपको बता दिया कि E M C P two को वोल्टेज और करंट प्रोवाइड करना है ट्रांसफार्मर के ज़रिए से, जिस तरह से सी टीज़ और पी टीज़ के ज़रिए से हम देते हैं स्टेप डाउन या स्टेप अप करके पैनल की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो ATB जो है वो E M C P two या टू प्लस के हिसाब से उसको वोल्टेज और करंट प्रोवाइड करता है। तो उम्मीद है आज की वीडियो में आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन या कन्फ्यूजन है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।